हेलो फ्रेंड्स, आज हम लोग फ्रेंड विद बेनिफिट मूवी को एक्सप्लेन करने वाले हैं जो 2011 में रिलीज हुआ था। इस मूवी में एक लड़का और एक लड़की दोनों कसम खाते हैं कि हम लोग कभी भी शादी नहीं करेंगे, लेकिन शादी करने के बाद जो काम करता है वो सब करेंगे। आप सुन रहे हो भाई, इनके सोच विचार कितने अच्छे हैं, तो वही हम देखने वाले हैं। तो आप लोगों से एक रिक्वेस्ट है, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ऐसे ही अमेजिंग वीडियो देखने के लिए। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो मूवी के स्टार्टिंग में हम हमारे मेन कैरेक्टर डेलन को देखते हैं। डेलन अपने ऑफिस में काम कर रहा होता है, तभी डेलन को उसकी गर्लफ्रेंड का फोन आता है। वही अगले सीन में हम एक लड़की को देखते हैं जिसका नाम जिमी होता है और ये हमारे मूवी का सेकंड मेन कैरेक्टर है। जिमी रहता था न्यूयॉर्क में और डेलन रहता था लॉस एंजलिस में। दोनों को ही गर्लफ्रेंड और बॉयफ्रेंड का फोन आता है। फिर जिमी का बॉयफ्रेंड जिमी से कहता है कि अब हमें ब्रेकअप कर लेना चाहिए। वहीं पर डेलन का गर्लफ्रेंड डेलन को कह रहा होता है कि अब हमें ब्रेकअप कर लेना चाहिए। फिर दोनों कसम खाते हैं कि हम लोग कभी भी नेक्स्ट टाइम रिलेशनशिप में नहीं होंगे और सिर्फ हम मजे लेने के लिए किसी के साथ रहेंगे। जिमी जो होता है वो एक एजेंट होता है और लोगों को हायर करके उन्हें जॉब दिलवाने में मदद करता है, जिसके बदले जिमी को अच्छा खासा कमीशन भी मिलता था। अगले सीन में हम देखते हैं जिमी एयरपोर्ट पे एक आदमी का इंतजार कर रहा होता है और वो कोई और नहीं था बल्कि डेलन था। और जिमी इस बार डेलन को जी क्यू मैगजीन में काम दिलवाने ले जा रहा था। फिर दोनों टैक्सी में बैठते हैं। तभी डेलन जिमी से कहता है कि मुझे नहीं लगता मैं इस कंपनी में काम करने के लायक हूँ, जिस पर जिमी कहता है कि तुम सिर्फ अपने इंटरव्यू में ध्यान दो और मुझे पक्का यकीन है तुम ये जॉब कर सकते हो, जिससे जिमी का कॉन्फिडेंस बढ़ जाता है और फाइनली इंटरव्यू देने के बाद डेलन को ये जॉब भी मिल जाता है। जॉब की बात सुनकर जिमी बहुत खुश हो जाती है, लेकिन जिमी इससे खुश नहीं होता है। लेकिन डेलन इससे खुश नहीं होता है क्योंकि डेलन को लग रहा था कि वो न्यूयॉर्क में नहीं रह पाएगा, इसीलिए जिमी डेलन को पूरा न्यूयॉर्क घुमाता है क्योंकि डेलन का मानना था कि न्यूयॉर्क उतना अच्छा सिटी नहीं है। लेकिन न्यूयॉर्क घूमने के बाद उनका ये बहम टूट जाता है। उसके बाद डेलन आर क्यू मैगजीन में एज ए असिस्टेंट काम करने के लिए राजी हो जाता है। अगले दिन डेलन के पास जिमी आता है और उसे एक कॉन्ट्रैक्ट पेपर साइन करने के लिए कहती है और इस कॉन्ट्रैक्ट में था डेलन एक साल से पहले इस कंपनी में जॉब नहीं छोड़ सकता था क्योंकि जिमी अगर ये कॉन्ट्रैक्ट साइन करवा लेती है तभी उसे कमीशन मिलेगा, इसीलिए डेलन भी उस पेपर में साइन कर देता है। फिर दोनों खाना खाने के लिए एक रेस्टोरेंट में जाते हैं जहाँ पर दोनों अपने अपने पर्सनल लाइफ के बारे में एक दूसरे को बताते हैं। फिर जिमी डेलन को अपने घर एक पार्टी में इनवाइट करता है। अगले दिन हम देखते हैं डेलन जिमी के घर जाता है पार्टी में। फिर दोनों पार्टी में बहुत इंजॉय करते हैं। फिर इन दोनों की लव स्टोरी यहीं से स्टार्ट होता है। दोनों काम खत्म करने के बाद इधर उधर घूमने के लिए जाते हैं, मस्ती करते हैं, दोनों एक साथ टाइम स्पेंड करना स्टार्ट कर देते हैं। एक दिन डेलन जिमी के घर टीवी देख रहा था, तब जिमी डेलन को कहता है कि काश हमारी लाइफ इन सीरियल जैसी होती, अगर हम लोग कभी रूठ जाते तो हमें मनाने के लिए बाबू राजा हमारे लिए रथ लेकर आते। जिस पर डेलन कहता है कि ये सब तो सीरियल की बातें हैं, रियल लाइफ में ऐसा नहीं होता है। फिर दोनों गंदी गंदी बातें करने लगते हैं और एक दूसरे को बुरा साबित करने में लग जाते हैं। बातों बातों में ही डेलन जिमी से कहता है कि सेक्स एक टेनिस क्रिकेट की तरह होना चाहिए, जब तक छक्का मारे तो अच्छी बात है, आउट हो गए तो खत्म। ये सुनते ही दोनों के बीच ठरकपन जाग जाता है। फिर दोनों इंटीमेट होने ही वाला होता है कि तभी ये डिसाइड करते हैं कि हम दोनों सिर्फ मस्ती करेंगे और कभी भी हम लोग शादी नहीं करेंगे। फिर दोनों बाइबल पर हाथ रखे कसम खाते हैं। फिर दोनों रात भर क्रिकेट मैच खेल रहे होते हैं। फिर दोनों के बीच ऐसा ही चलता रहता है। एक दिन जिमी लंच के बाद डेलन के ऑफिस जाती हैं। फिर दोनों घूमने के लिए गार्डन में जाते हैं। फिर जिमी डेलन से कहता है कि हमने डिसाइड किया था कि हम लोग फिजिकली इंटीमेट होंगे लेकिन कभी भी सोना बाबू नहीं करेंगे, लेकिन हम दोनों के बीच नजदीकियां कम होती जा रही हैं, इसलिए अगले बार हम दोनों सुहागरात नहीं मनाएंगे। लेकिन अगले ही मोमेंट पर वो दोनों कंट्रोल नहीं कर पाते हैं और फिर से वो लोग पूरी रात क्रिकेट खेलना शुरू कर देते हैं। अब ये सुहागरात वाली रात ऐसे ही कुछ दिनों तक चलता रहता है। एक दिन ये लोग क्रिकेट खेल रहे होते हैं, इसी बीच जिमी डेलन से कहता है कि अब मुझे एक बॉयफ्रेंड बना लेना चाहिए, इसके लिए हमें ये सब क्रिकेट खेलना बंद करना पड़ेगा। फिर दोनों गार्डन में घूमने के लिए जाते हैं, जहाँ पर जिमी को एक लड़का पसंद आ गया था। फिर जिमी दिमाग लगाकर उस लड़के का नंबर भी ले लेता है। फिर जिमी और वो लड़का एक डेट पर भी जाते हैं। यहाँ हमें पता चलता है कि ये लड़का एक डॉक्टर भी है जो कि बच्चों का ट्रीटमेंट करता है, यानी बच्चों का डॉक्टर है भाई। फिर दोनों के बीच ऐसे ही चार दिन चल प्यार हो जाता है और एक दिन ये लोग सेक्स भी कर लेते हैं। लेकिन सेक्स खत्म करके वो डॉक्टर वहाँ से भाग रहा होता है, तभी जिमी उसे देख लेता है। फिर वो डॉक्टर जिमी को बताता है मैं तुम जैसी लड़की को पसंद नहीं करती हूँ, तुम मेरी टाइप की नहीं हो। फिर जिमी उस डॉक्टर को वहाँ से जाने के लिए कह देती है। फिर जिमी डेल फिर जिमी डेलन के पास आता है। डेलन को उस डॉक्टर के बारे में बताता है कि वो किस तरह का ठरकी आदमी था, जिस पर डेलन कहता है कि वाह वो तो एक छुपा रुस्तम निकला। फिर डेलन जिमी को कहता है कि तुम्हें तुम्हारी मॉम के साथ वीकेंड पर जाना चाहिए, लेकिन जाने से पहले डेलन जिमी को एक, एक पेंट गिफ्ट करता है। फिर जब जिमी घर आती है तो घर पर कोई नहीं था और उसके मॉम ने वहाँ पर एक लेटर छोड़ के गया था जिस पर लिखा था कि मैं जा रही हूँ। फिर जिमी डेलन को फोन लगाता है और सारी बात बताता है। वहीं पर डेलन वीकेंड्स के छुट्टी के लिए घर पर जा रहा था, इसीलिए डेलन जिमी को अपने साथ लॉस एंजलिस लेकर जाती है। फिर दोनों पहुंचते हैं डेलन के घर। घर पहुंचते ही डेलन के फादर और डेलन के बहन जिमी को देखकर बहुत खुश हो जाते हैं। यहाँ हमें पता चलता है कि डेलन के फादर को एक भूलने की बीमारी है और इसीलिए डेलन के फादर और उनकी मॉम की 10 साल पहले ही डिवोर्स हो चुका है। डेलन के घर एक बीच के किनारे होता है, इसीलिए जिमी और डेलन बहुत इंजॉय कर रहे होते हैं। फिर रात में डेलन की बहन जिमी को डेलन के बचपन की फोटोज दिखाता है। फिर रात में जिमी के पास डेलन आता है। फिर डेलन जिमी को क्रिकेट मैच खेलने के लिए कहता है। बॉल बैट वाला क्रिकेट की बात नहीं कर रहा हूँ, जो बिस्तर में खेलते हैं क्रिकेट उसी की बात कर रहा हूँ। लेकिन इस पर जिमी कहता है कि हमने कसम खाई थी, याद है ना। लेकिन थोड़ा फोर्स करने के बाद जिमी मान जाती है। फिर डेनियल जब क्रिकेट खत्म करके रूम से बाहर आ रहा था, तभी डेलन की बहन ये देख लेती है। फिर अगली सुबह हम डेनियल के फैमिलीज को देखते हैं जो डिनर कर रहे होते हैं। यहाँ पर जिमी का थोड़ा बर्ताव चेंज हो जाता है और आहिस्ता आहिस्ता वो डेलन को पसंद करने लग गई थी। फिर डेलन के फादर डेलन से कहते हैं कि तुम जिमी को पूरा लॉस एंजलिस घुमाओ। फिर दोनों घूमने के लिए लैंडमार्क हॉलीवुड में जाते हैं, लेकिन तभी वहाँ पर पुलिस वाले आ जाते हैं और जिमी और डेलन को उस बोर्ड से उतरने के लिए कहता है, लेकिन डेलन को ऊंचाई से बहुत डर लग रहा था। फिर पुलिस वाले डेलन को एक रस्सी में लटका देते हैं, फिर वहाँ से उतार देते हैं। अब ये न्यूज बन जाती है और ये न्यूज टीवी में दिखा रहा होता है। ये न्यूज देखकर डेलन की बहन डेलन का बहुत मजाक उड़ाने लगता है। फिर एक दिन डेनियल के बहन को कहीं जाना था, इसीलिए वो डेनियल से कहता है कि तुम डैड का ख्याल रखना। फिर डेनियल की बहन डेनियल से पूछता है कि हमारी मुलाकात जिमी से फिर कब कराओगे, जिस पर डेनियल कहता है कि मुझे क्या पता। फिर डेनियल की बहन डेनियल से पूछता है कि तुम्हारी गर्लफ्रेंड से तुम्हारा झगड़ा हो गया है क्या, जिस पर डेनियल कहता है कि वो मेरी कोई गर्लफ्रेंड नहीं है, हम लोग ऐसे ही दोस्त हैं सिर्फ। जिस पर डेनियल की बहन कहती है कि मुझे पता है, मैंने तुम्हें कल रात उसके रूम से निकलते हुए देखा था। जिस पर डेनियल कहता है कि हम लोग तो सिर्फ मजे कर रहे थे। जिस पर डेनियल की बहन कहती है कि जिमी एक अच्छी लड़की है, ऐसी लड़की तुम्हें दोबारा नहीं मिलेगी, उसे तुम गर्लफ्रेंड बना लो। जिस पर डेनियल कहता है कि वो एक जज्बाती लड़की है और उसका स्क्रू भी थोड़ा ढीला होता है। अब ये सारी बातें जिमी चुपके सुन रही थी। फिर रात में सभी लोग डिनर कर रहे थे, तभी वहाँ पर जिमी अपना सारा सामान लेकर आती है और सबको बताती है कि मुझे अभी न्यूयॉर्क जाना है काम के सिलसिले में, क्योंकि जिमी को डेलन की बातें बहुत बुरी लगी थी, इसीलिए बहुत कोशिश करने के बाद भी जिमी नहीं रुकी है और वापस न्यूयॉर्क आ जाता है। फिर हम डेनियल को भी न्यूयॉर्क में देखते हैं। फिर डेनियल जिमी को कॉल लगाता है, लेकिन जिमी उसके कॉल का रिप्लाई नहीं देती है। फिर जिमी को एक दिन एक कंपनी से कॉल आता है और उस कंपनी का मालिक जिमी से कहता है कि मैं चाहता हूँ डेनियल मेरे लिए मेरे कंपनी में काम करे, लेकिन जिमी कहता है कि उसका एक साल का कॉन्ट्रैक्ट हुआ है और अभी टाइम उसका पूरा नहीं हुआ है। फिर डेनियल और जिमी एक जगह मिलने के लिए जाते हैं। वहां पर पहुंचकर डेनियल जिमी से माफी मांगता है, लेकिन जिमी कहता है कि तुम एक अच्छे दोस्त नहीं हो सकते हो, क्योंकि दोस्त एक दूसरे का बुराई नहीं करते हैं। यहाँ पर दोनों के बीच झगड़ा हो जाता है। फिर जिमी वहां से चली जाती है। फिर एक दिन जिमी को एक कंपनी की तरफ से कॉल आता है और वो कंपनी बताता है कि डेनियल को एक प्रपोजल मिला था और उस प्रपोजल के लिए डेनियल ने हाँ कर दिया है। अब ना चाहते हुए भी जिमी को डेनियल से बात करने के लिए जाना पड़ता है, क्योंकि अगर डेनियल ने वो कॉन्ट्रैक्ट तोड़ दिया तो जिमी का बहुत ज्यादा नुकसान हो जाएगा। इसीलिए जिमी बात करने के लिए डेनियल के ऑफिस में जाता है। फिर जिमी डेनियल से जाकर कहता है कि तुमने अगर ये जॉब छोड़ दिया तो मुझे मेरा कमीशन नहीं मिलेगा। जिस पर डेनियल कहता है कि मुझे यहाँ पर अब काम नहीं करना है और रही बात तुम्हारी कमीशन की तो मैं तुम्हें वो कमीशन दे दूंगा। जिस पर जिमी कहता है कि मुझे तुम्हारी कमीशन की कोई जरूरत नहीं है। ये कह के जिमी वहाँ से चली जाती है। अगले दिन जिमी की मॉम जिमी को समझाती है और कहती है कि मैंने जो अपनी लाइफ में गलतियां की है वैसी गलती तुम मत करना। मेरे जिंदगी में बहुत सारे लड़के आए, लेकिन तुम्हारे डैड जैसा लड़का मैंने कभी नहीं देखा था। जब तक मुझे ये बात समझ में आई तब तक बहुत देर हो चुकी थी, लेकिन बेटी तुम अपनी लाइफ में ऐसी गलती मत करना। अगले दिन डैनियल अपने फादर को एयरपोर्ट पिकअप करने के लिए आता है, क्योंकि कुछ दिनों के लिए डैनियल के फादर डैनियल के पास रहने वाले थे। इधर डैनियल के फादर डैनियल को समझाते हैं और कहते हैं कि जब मैं नेवी में काम करता था तब मेरी जिंदगी में एक लड़की आई थी जो बहुत अच्छी थी, लेकिन जब तक ये बात मुझे समझ में आई तब तक बहुत देर हो चुकी थी और इस बात का मुझे आज तक पछतावा है, लेकिन बेटा तुम अपनी लाइफ में ऐसी गलती मत करना। फिर जिमी की मॉम जिमी को एक जगह बुलाती हैं, वहीं पर जिमी की मॉम डैनियल को भी बुला लेते हैं। दरअसल जिमी की मॉम जिमी और डैनियल को एक साथ देखना चाहते थे और उसी ने दोनों को कॉल करके इस जगह बुलाया था। यहाँ पर डैनियल जिमी को दिल वाले दुल्हनिया जैसे घुटनों पर बैठ जाता है और जिमी को प्रपोज करता है। अब जिमी भी सारी गलती को भुलाकर डैनियल के प्रपोज को एक्सेप्ट कर लेता है। फिर दोनों किस करते हैं। तो यहीं पर ये मूवी एंड हो जाती है। आपको वीडियो कैसा लगा हमें कमेंट करके जरूर बताइए। मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक देखते रहिए Noor explain.